नमस्कार दोस्तों, मैं आयुष आपका electrical dost. आज हम electrical के एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। हम जानेंगे कि हमारी जो ac motor होती है, इस ac motor के ऊपर तो हमें एक कूलिंग फैन देखने को मिलता है, लेकिन जब DC motor की बात आती है तो इस पर हमें कोई भी कूलिंग फैन देखने को नहीं मिलता। इसके पीछे आखिरकार रीजन क्या है, वही आज के छोटे से वीडियो में आप आसानी से जान जाएंगे। साथ ही में आप electrical से जुड़े हुए कुछ और इंपॉर्टेंट बातें भी इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो बिना ज्यादा देरी करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहली एक बात यह ध्यान रखिए, कई बार हम इंडस्ट्री के अंदर ac motor और dc motor की जब पहचान करते हैं तो हम ये बोलते हैं कि ac motor के ऊपर आपको दिखने में कुछ इस तरीके से स्ट्रिप्स देखने को मिलती है, जिसको हम कूलिंग फिन्स भी बोलते हैं। लेकिन जब आप dc motor की बात करते हो तो dc motor आपको बिल्कुल प्लेन देखने को मिलती है, इस पे कोई भी फिन्स या फिर कूलिंग लाइंस देखने को नहीं मिलती। तो यहाँ तक तो सभी चीजें सही है, लेकिन कई सारे लोग साथ में यह बोलते हैं कि ac motor के अंदर हमें कूलिंग फैन देखने को मिलता है, लेकिन dc motor में कूलिंग फैन देखने को नहीं मिलता। तो दोस्तों यह जो सेकंड बात है ना, ये गलत है, क्योंकि dc motor के अंदर हमें जो फिन्स होती है वो फिन्स देखने को नहीं मिलेगी, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन dc motor के अंदर भी हमें कूलिंग फैन देखने को मिलता है जो कि मोटर को कूलिंग देता है। लेकिन dc motor के अंदर जो कूलिंग फैन होता है वो इस मोटर के बाहर नहीं होता, वो इसके अंदर की साइड होता है, क्योंकि dc motor को जो कूलिंग की रिक्वायरमेंट होती है वो होती है इसकी इंटरनल साइड, मतलब इसका जो रोटर साइड होता है ना dc motor का, उस रोटर साइड में कूलिंग की रिक्वायरमेंट होती है। अब यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट सवाल आप सभी के मन में आ जाना चाहिए कि ऐसा क्यों है कि dc motor को हमारी कूलिंग की रिक्वायरमेंट रोटर साइड है, लेकिन जब हमने बात करी ac motor की तो ac motor को तो हमारी जो कूलिंग चाहिए वो चाहिए हमारे स्टेटर पे, इसलिए हम इसमें कूलिंग फैन जो है वो बाहर की साइड लगा रहे हैं। तो ऐसा क्यों है dc motor को अंदर कूलिंग करनी है, ac motor को बाहर कूलिंग करनी है, ये क्या है, इसको भी हम आसानी से समझ लेते हैं। तो दोस्तों इस टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए आपको सबसे पहले एक बात पता होनी चाहिए, जैसे कि आप सभी जानते भी ऑलरेडी कि हमारा जो भी मैग्नेट होता है, जो भी हम परमानेंट मैग्नेट की बात करते हैं, जो हम मार्केट से इस तरीके से खरीद के लाते हैं, इस मैग्नेट के आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड होती है जिसके संपर्क में अगर कुछ भी मेटेलिक पॉइंट आ जाता है, जैसे कि कोई लोहा आ गया, कोई कील आ गई, तो ये चुंबक उसको अपनी तरफ खींच लेता है। और ये जो मैग्नेट के आसपास जो लाइंस होती है जिसमें ये चुंबक को अपनी तरफ, लोहे को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है, उस एरिया को बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड का एरिया। तो दोस्तों ये जो सेम चीज जो हमारा मैग्नेट जिस तरीके का बिहेव करता है अपने पास में मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, सेम चीज जब हम हमारे किसी वायर में से करंट को फ्लो कराते हैं, जैसे कि ये वायर आपको दिख रहा है, ये आपको ग्रीन कलर का एक वायर दिख रहा है, अगर मैं इस वायर में से हमारे करंट को फ्लो कराता हूं ना, करंट हमारा गुजारता हूं, तो उस केस में हमारे इस वायर के पास में भी हमारे मैग्नेटिक फील्ड बन रही होगी। जिस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड हमारे मैग्नेट के पास में बनती है ना, सेम इसी तरीके से मैग्नेटिक फील्ड हमारे वायर के पास में भी बनती है। तो दोस्तों यह तो आपने जान लिया कि मैग्नेटिक फील्ड बन गई, लेकिन यहाँ पर आप electrical से जुड़े हुए हैं तो आपको एक और बात पता होनी चाहिए कि जब वायर के पास में जब करंट फ्लो होता है, जब हमारा ये वायर है, इस वायर में से जब करंट फ्लो होता है तो इसके पास में जो मैग्नेटिक फील्ड बनती है ना, वह मैग्नेटिक फील्ड किस तरीके की बनेगी वो आपके दोनों करंट में अलग-अलग हो जाती है। मतलब इस वायर में से अगर आपका एसी करंट फ्लो हो रहा है तो उस केस में जो ये मैग्नेटिक फील्ड बनेगी ये डिफरेंट होगी, लेकिन जब डीसी करंट फ्लो होगा तो डीसी करंट के केस में हमारी जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी इस वायर के पास में वो डिफरेंट होगी। अब आखिर इनमें डिफरेंस क्या होता है, दोनों मैग्नेटिक फील्ड में क्या फर्क होता है? तो दोस्तों जब भी हमारा किसी वायर में से एसी करंट फ्लो होता है और एसी करंट के फ्लो होने पे जो मैग्नेटिक फील्ड इस वायर के पास में बनती है, वो मैग्नेटिक फील्ड जो होती है उसके मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है वो डायरेक्शन बार बार चेंज हो रही होती है। ये एसी करंट में हमारी चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड में जो बार बार चेंजेस आ रहे हैं इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब सिंपल सा है, आप सभी एक चीज जानते हैं कि जो एसी करंट फ्लो होता है, एसी करंट हमारा एक डायरेक्शन में फ्लो नहीं होता। मतलब कि हमारा एक वायर है, मान लेते हैं ये एक वायर है, इस वायर में मैं इधर से कुछ फेज देता हूँ और इधर मैं कोई लोड जोड़ देता हूँ, है ना, कोई लोड चला लेता हूँ, इधर कोई भी बल्ब हो गया कुछ भी, तो हमारा जो करंट होगा ना पहले इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, फिर इस डायरेक्शन वापस से फ्लो, फिर ऐसे, फिर ऐसे, इस तरीके से हमारा जो करंट होगा वो करंट कंटिन्यूसली हमारी डायरेक्शन को चेंज कर रहा होता है, पहले इधर जा रहा है फिर इधर जा रहा है, इस तरीके से हमारा करंट की डायरेक्शन बार बार बदलती रहती है। तो यह जो हमारी करंट की बार बार डायरेक्शन बदलती है ना, ये किस वजह से बदलती है? तो ये बदलती है हमारी फ्रीक्वेंसी की वजह से। हम बोलते हैं ना कि हमारे इंडिया के अंदर जो एसी सप्लाई यूज की जा रही है वो फिफ्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी की जा रही है, तो फिफ्टी हर्ट्ज में यही तो होता है, हमारी ये साइकिल में हमारा करंट फ्लो होता है। तो जो नीचे वाली साइकिल होती है ना, इसका मतलब हो गया कि अब हमारा करंट अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, दूसरी डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, फिर बाद में वापस इस डायरेक्शन में। तो इस तरीके से एक सेकंड में पचास बार जो करंट होता है हमारा एसी करंट, जब एसी करंट वायर से फ्लो हो रहा है तो उसका एक सेकंड में पचास बार उसकी डायरेक्शन बदल रही होती है। तो वो जो डायरेक्शन बदलती है ना, उसके कारण क्या होता है, उस बार बार डायरेक्शन बदलने के कारण जो इसके पास मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो मैग्नेटिक फील्ड भी बार बार चेंज होगी। जैसे कि अभी हमारा करंट की डायरेक्शन क्या है, हमारी ऐसे है करंट की डायरेक्शन, तो मैग्नेटिक फील्ड आप देख रहे हो कुछ इस तरीके से बन रही है, ठीक है, नीचे से ऊपर की साइड। लेकिन अभी हमारा एसी करंट है तो वापस से करंट की डायरेक्शन बदलेगी, अब करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, अब हमारी मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में फ्लो नहीं होगी। तो आप समझ रहे हैं कि एसी के केस में हमारे मैग्नेटिक फील्ड जो बनता है उसकी डायरेक्शन बार बार बदल रही होती है। लेकिन जब बात आती है डीसी की, तो डीसी में क्या होता है दोस्तों, डीसी में हमारा कंटिन्यूसली हमारा जो करंट है एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो रहा होता है। इसमें डीसी में आप देखेंगे कोई भी हमारा जीरो के नीचे कोई भी इस तरीके से ऐसा साइकिल नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से क्या पता चल रहा है, इससे ये पता चल रहा है हमारा डीसी का जो करंट है वो कंटिन्यूसली अगर इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो इसी डायरेक्शन में ही फ्लो होता रहेगा, वायर में से इसी डायरेक्शन में ही फ्लो होता रहेगा। तो ये चीज होती है। अब डीसी में जब एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो होता है तो इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बनती है ना, जो वायर के पास में जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो भी एक ही डायरेक्शन में बनेगी, मतलब वो कंटिन्यूसली सेम डायरेक्शन में ही रहेगी, वो चेंज नहीं हो रही होगी बार बार। अब आप बोलेंगे हम सब ये क्यों जानने लगे कि डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है या नहीं हो रही, ये सब चीजों का इस टॉपिक से क्या मतलब। तो दोस्तों इसका इस टॉपिक में जानना काफी ज्यादा जरूरी इसलिए है क्योंकि आप सभी ने मिस्टर फैराडे का नाम तो सुना ही है, तो उनके कुछ लॉ थे जिसे हम बार बार कई बार सुनते हैं, फैराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आप नाम भी याद रख सकते हैं, काफी ज्यादा आपके काम आएगा। उनका कहना क्या था, उनका कहना यह था कि मान लीजिए मेरा एक वायर है, ठीक है, इस वायर में मेरा करंट फ्लो हो रहा है, और उनके कहने का मतलब, लो का मतलब क्या है, लो का मतलब है कि उन्होंने इस चीज को साबित करके दिखा रखा है कि ये चीज होगी ही होगी, ये मिचेल फैराडे ने साबित करके बताया था, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों, जब भी कोई कंडक्टर है, जैसे मान लो ये जो है ना ब्लैक कलर का ये एक वायर है, इस वायर में हमारा करंट जो है ना करंट फ्लो हो रहा है। अब ये एसी करंट है, एसी करंट है तो करंट की बार बार डायरेक्शन बदल रही है, कभी इधर हो रहा है करंट, कभी इधर हो रहा है, ऐसे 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 करंट हमारा फ्लो हो रहा है। अब जब भी करंट फ्लो होगा तो इसकी वजह से क्या होगा, इसके पास में हमारी चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी उसकी बार बार डायरेक्शन चेंज हो रही होगी। अब दोस्तों क्या बोला था उन्होंने मिचेल फैराडे जी ने, उन्होंने कहा था जब भी ऐसी कंडीशन हो कि हमारा कहीं पे चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड हो रही है, उसके पास में अगर मैं कोई भी मेटल की चीज लेके आ जाऊंगा, मेटल मतलब हमारा कोई भी आयरन हो सकता है, है ना, उसके पास में अगर मैं कोई भी कंडक्टर लेके आऊंगा, कंडक्टर मतलब एक ऐसी चीज जिसमें करंट फ्लो हो सकता है, जैसे लोहा भी एक कंडक्टर है, है ना, तो इसमें भी करंट फ्लो हो सकता है। तो अगर मैं कोई भी चीज इस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में रख दूंगा लाके, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे कोई आयरन की ना एक प्लेट रख दी छोटी सी, अगर मैंने यहाँ पे रख दी और इसमें से एसी करंट फ्लो हो रहा है, तो हमारी जो आयरन की प्लेट है ना उसमें हमारा एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। ईएमएफ इंड्यूस का मतलब हमारा वोल्टेज, ईएमएफ मतलब वोल्टेज, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स मतलब वोल्टेज, हमारा इसमें एक वोल्टेज उत्पन्न हो जाएगा। और जब इसमें वोल्टेज उत्पन्न हो गया तो इसमें भी हमारा कुछ करंट बहने लग जाएगा। तो ये चीज हमारे मिचेल फैराडे जी के द्वारा बताई गई थी। तो यही बात आपको ध्यान रखनी एक छोटी सी कि जब भी ऐसी कंडीशन होती है कि कहीं पर अगर मैग्नेटिक फील्ड बार बार चेंज हो रही है, उसमें अगर कोई मेटेलिक पार्ट आ जाता है, मतलब कोई कंडक्टिव पार्ट आ जाता है, तो उसमें भी हमारा करंट फ्लो होने लग जाता है। अब चाहे हम उसमें से करंट फ्लो कराना चाहे या फिर नहीं चाहे। तो अब हमारे एग्जाम्पल पे आते हैं हमारी मोटर के। हमारी जो मोटर है ac motor की बात करते हैं, तो ये जो हमारी ac motor है ना, इस ac motor के केस में क्या है, हम इस मोटर की जो कनेक्शन प्लेट है यहाँ पर थ्री फेज की सप्लाई देते हैं। इस मोटर का जो स्टेटर होता है उस पर हमारी क्या हो रखी है, वाइंडिंग हो रखी है। अब वाइंडिंग में हमारी कौन से करंट जा रहा है, थ्री फेज एसी करंट जा रहा है। एसी करंट है ना हमारी थ्री फेज सप्लाई एसी की अल्टरनेटिंग करंट, तो एसी करंट जा रहा है। अब एसी करंट जाने से क्या होगा, हमारे एसी करंट अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। मैग्नेटिक फील्ड कौन सी बनाता है, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। अब जब चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा तो उसके कारण क्या होगा, जो भी उस चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के संपर्क में कोई भी कंडक्टिव पार्ट आएगा, उस पार्ट में, जैसे कि हमारी ये मोटर की बॉडी भी है, ये मोटर की जो बॉडी है ये भी हमारी कंडक्टिव नेचर में, इसमें भी ये भी हमारी मेटेलिक है, तो इस केस में हमारी जो ये बॉडी होगी, जो स्टेटर बॉडी होगी, इसमें भी एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, मतलब कि एक वोल्टेज उत्पन्न हो जाएगा और इसमें भी हमारा कुछ मात्रा में करंट फ्लो होने लग जाएगा। और जब भी ऐसी बात आती है कि जहां पर हम करंट फ्लो नहीं कराना चाहते, जैसे कि इस मोटर की बॉडी है, इस मोटर की बॉडी में हम थोड़ी करंट फ्लो कराना चाहते हैं, लेकिन इसमें भी हमारा करंट बहने लग गया, वो हमारा बहने लग गया कि हमने अंदर जो चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाई थी ताकि हमारा रोटर घूम सके उसकी वजह से, तो इसमें भी कुछ करंट आ गया। तो यह जो करंट कहलाएगा जिसे हम चाहते नहीं थे लेकिन आ गया हमारे चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, तो इस करंट को हम बोलते हैं एडी करंट। और जो एडी करंट होता है ना, अगर ये हमारे किसी जगह पे आ जाएगा तो एक तरीके का करंट ही है, ये एडी करंट भी एक तरीके का करंट ही है। तो यह क्या करता है, जिसमें भी ये फ्लो होता है उसमें जब करंट फ्लो होगा तो क्या सिंपल सी चीज है कि हमारे हीट जनरेट होगी, वो गर्म होने लग जाएगा। तो हमारी ये मोटर की जो बॉडी होगी ना, ये बॉडी भी इस एडी करंट की वजह से, क्योंकि हमारा चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड हमारी इस बॉडी से लिंक करेगी, इस स्टेटर पार्ट से लिंक करेगी, स्टेटर पार्ट से लिंक करेगी तो इसमें भी एडी करंट फ्लो होने लग जाएगा। एडी करंट फ्लो होगा तो इसमें हीट जनरेट होगी, तो अब हीट जनरेट होगी तो हमें उसको कम करना होगा, और हम कम करने के लिए क्या करेंगे, उस पर हम यहाँ पे इस तरीके से एक तो फिन्स बना देते हैं ताकि हीट डिसिपेट हो सके, मतलब छोटे छोटे टुकड़ों में बट सके। और यहाँ पे हम एक फैन और लगा देते हैं ताकि ये फैन जल्दी से हमारे इस हीटिंग को ठंडा कर दे और हमारी मोटर को ठंडा रखे। तो ये तो चीज हो गई हमारी ac motor के अंदर कि इसलिए हमारी ac motor में फैन ऊपर की साइड लगा होता है। लेकिन आप बोलेंगे कि dc motor में हमारे फैन क्यों लगा रहे हैं फिर? तो देखो दोस्तों, मैंने जैसे आपको बताया था कि dc motor में अंदर की साइड फैन लगा रहता है। इसका काम होता है कि हमारी जो मोटर है ना, इस मोटर को अंदर कूलिंग प्रोवाइड करना, हमारी जो मोटर है अंदर इसका जो इसका इंटरनल पार्ट है उसको कूलिंग प्रोवाइड करना। तो अंदर क्यों रिक्वायरमेंट पड़ रही है कूलिंग की, अंदर क्यों हमें ठंडा करना पड़ रहा है, तो इसके पीछे रीजन है हमारी जो dc motor होती है ना, dc motor के केस में हम इसकी जो मोटर की जो स्टेटर पार्ट होता है, स्टेटर पार्ट को तो हमारी डीसी सप्लाई दे देते हैं, लेकिन रोटर पार्ट को हम क्या करते हैं, रोटर पार्ट को भी तो हम सप्लाई देते हैं डीसी में। आपने देखा होगा इस तरीके कार्बन ब्रश आपके मोटर में लग रहे होते हैं, है ना। ये कार्बन ब्रश करते क्या है, ये कार्बन ब्रश की मदद से हमारा जो कम्यूटेटर होता है ना, जो कम्यूटेटर आपको इस तरीके का दिखता है कम्यूटेटर, इस कम्यूटेटर को कार्बन ब्रश की मदद से हम सप्लाई देते हैं ताकि हमारा जो रोटर है इस रोटर को सप्लाई मिल सके और हमारी dc motor घूम सके। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट आता है दोस्तों कि जो एक कम्यूटेटर होता है ना, ये कम्यूटेटर जो हमारा कार्बन ब्रश जिससे लिंक होता है, एक्चुअल में क्या होता है, इस कार्बन ब्रश पे हम हमारी सप्लाई को जोड़ते हैं, ठीक है, इस पे सप्लाई जोड़ते हैं। इस कार्बन ब्रश की मदद से हमारे इस कम्यूटेटर पे सप्लाई जाती है और कम्यूटेटर के थ्रू होते हुए हमारे जो रोटर की वाइंडिंग है इसको सप्लाई जाती है। तो अब जब इसको सप्लाई गई, हमने यहाँ से तो भेजे थे डीसी सप्लाई, लेकिन ये जो कम्यूटेटर होता है, ये कम्यूटेटर यहाँ पे कुछ चीजों में बदलाव कर देता है। ये यहाँ पर हमारा जो भी करंट हम इसमें देते हैं, उदाहरण के तौर पर अगर मैंने इसको डीसी करंट दिया है, है ना, डीसी करंट दिया है कार्बन ब्रश की मदद से, तो ये डीसी करंट को एसी करंट में कन्वर्ट कर देता है। मतलब ये बार बार जो करंट जो डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है ना उसको चेंज कर देता है। अगर हम डीसी करंट देते हैं तो उस केस में ये कम्यूटेटर एसी करंट में उसको तब्दील कर देता है। इसी कम्यूटेटर की वजह से और इसी कंस्ट्रक्शन की वजह से हमारे जो रोटर पार्ट होता है, इस रोटर पार्ट को डीसी सप्लाई नहीं, डीसी सप्लाई की जगह एसी सप्लाई मिलती है। हम ऊपर से डीसी सप्लाई देते हैं, लेकिन एक्चुअल में रोटर जो चल रहा होता है उसको अंदर सप्लाई मिलती है, रोटर की वाइंडिंग को वो एसी सप्लाई मिलती है। अब जब इस रोटर के अंदर एसी करंट फ्लो होगा तो सिंपल सी बात है, एसी करंट फ्लो होने के केस में क्या होगा, एसी करंट तो हमारा बार बार करंट की डायरेक्शन बदलती है एसी की, और एसी में करंट की डायरेक्शन बदलेगी तो उससे क्या होगा, इसके आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो बनेगी अब चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड। और जब चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड बनी तो उसकी वजह से क्या होगा, जो भी इस रोटर की वाइंडिंग के पास में मेटेलिक पार्ट है, जो भी इस रोटर की वाइंडिंग के पास में मेटेलिक पार्ट है, उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, जिसकी वजह से उन सभी पार्ट में एडी करंट फ्लो होने लग जाएगा। और जब ये एडी करंट फ्लो होने लग गया तो वो हमारा हीट जनरेट करेगा जिसे हमें कम करना है। तो उसी हीटिंग को कम करने के लिए जो एडी करंट की वजह से जो हीटिंग हो रही है रोटर साइड पे, उसी हीटिंग को कंट्रोल करने के लिए ही हम हमारे DC motor के अंदर जो फैन लगाते हैं वो अंदर की साइड लगाते हैं, ना कि बाहर की साइड, क्योंकि बाहर की साइड तो हमारा जो स्टेटर है उस स्टेटर को तो हम डीसी सप्लाई ही देते हैं। इसके जो ऊपर की सप्लाई जहाँ पे कनेक्शन प्लेट होती है वहां से डायरेक्ट डीसी सप्लाई देते हैं, लेकिन रोटर को जो सप्लाई जाती है वो जाती है कम्यूटेटर के थ्रू, और कम्यूटेटर क्या करता है, हमारे करंट को चेंज कर देता है। तो यही थी दोस्तों सारी चीजें। उम्मीद है अब आपको पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा कि ac motor के अंदर हमारे Cooling Fan क्यों लगे रहते हैं, DC motor में हमें Cooling Fan क्यों नहीं दिखाई पड़ते, और अंदर अगर लगे रहते हैं तो उसके पीछे का रीजन क्या है। होप करता हूं आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा, आपको और भी कुछ चीजें नई जानने को मिली होगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, आपको इस वीडियो के अंदर कुछ और भी नई इलेक्ट्रिकल जुड़ी हुई चीजें जानने को मिली होगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपके इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़े कुछ और सवाल रह गए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।